Hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में फ्रेंड्स आप toran Patti बनाना सीखेंगी। तो हमने देखिए पत्ती और फ्लावर वाला toran Patti बनाया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स। इसको मैं दोनों साइड से दिखा दे रही हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन ज़रूर ऑन करें ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो देख सकें। वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करें। और देखिए कितना ही प्यारा toran Patti है, बहुत ही सुंदर है फ्रेंड्स। अगर आपके घर में कोई छोटी बेबी हो तो आप उनके लिए हेयर बैंड डिजाइन बना सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा लगेगा। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चैन बनाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो हमने एक चैन देखिए बना लिया है, दो तीन चार, चार चैन बना के दो राउंड ऐसे धागा लपेट लेंगे। और फर्स्ट वाला देखिए नीचे जो चैन है इसी में से हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये ट्रिपल क्रोशिया है, तीन बार हमने इसको बंद किया, बीच में यहाँ पे देखिए स्पेस थोड़ा सा रहेगा, फिर धागा हम खींच के और देखिए इसी के अंदर से फिर हम धागे को निकाल के क्रोशिया में लेंगे। तो एक बार देखिए हमने धागा ले लिया है क्रोशिया में, ये देखिए दो तीन चार, तो इसी तरीके से देखिए हम धागे को क्रोशिया में लेंगे, पाँच छः सात और ये लास्ट का है फ्रेंड्स देखिए आठ। तो आठ बार ऐसे धागा निकाल के हमें क्रोशिया में लेना है। अब इसको हम बंद करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें बंद करना है। दो फंदा हमने इसमें लिया है और देखिए इसको बंद करते हुए फिर हम दो फंदा बंद करेंगे। इसके अंदर देखिए दो धागा हमने लिया है, ये देखिए तो हमने ये दो बार बंद किया, ये देखिए तीन, ये देखिए चार पाँच, तो दो धागा इसके अंदर है फ्रेंड्स, छः सात और ये लास्ट का है फ्रेंड्स आठ। तो इसको हमने आठ पार्ट में बंद किया। इस तरीके से हमें घुमा लेना है, देखिए ऐसे हमें घुमा लेना है और ये जो धागा है इसको लपेट लेना है क्रोशिया में। फिर देखिए यहाँ से इसके अंदर से फिर हम धागे को निकाल के क्रोशिया में लेंगे। जैसे हमने फर्स्ट वाला धागा निकाल के आठ राउंड लिया था, सेम वैसे ही हमें यहाँ पर भी आठ राउंड लेना है। तो इसमें देखिए हमने धागा निकाल लिया है। अब इसको हम दो दो धागा इसके अंदर रख के इसको आठ पार्ट में बंद करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये लास्ट का है, दोनों पार्ट का धागा क्रोशिया में है। अब इनको हम एक साथ बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे हम दूसरा धागा लगाएंगे। तो पहले देखिए फंदे में धागा ले लेना है और टाइट कर लेंगे। धागा जो रहेगा इसको हम बाद में नोट लगा लेंगे। और धागा थोड़ा सा खींच के देखिए फ्रेंड्स, ऐसे क्रोशिया में धागा लेके और जो हमने पार्ट देखिए बंद किया है उसी के ऊपर वाले फंदे में से देखिए यहाँ से धागे को निकाल के क्रोशिया में लेंगे ऐसे। और इसके आगे देखिए फिर नेक्स्ट वाला जो पार्ट है इसके अंदर से भी धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। तो ऐसे ही फ्रेंड्स सभी पार्ट के अंदर से हम देखिए धागे को निकाल लेंगे। एक एक धागा में निकालना है और ऐसे ही हम धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स लास्ट का है, इसको भी निकाल ले रहे हैं। तो देखिए हमने सभी पार्ट के अंदर से धागा निकाल लिया है। अब इसको हम बंद करेंगे। तो इसके अंदर देखिए फ्रेंड्स ये दो धागा हमने रख के इसको बंद किया है। फिर देखिए दो धागा हमने इसके अंदर रखा, फिर इसको बंद करते हुए दो धागा इसके अंदर रखेंगे। तो इसी तरीके से हम इसको पूरा बंद कर लेंगे। ये लास्ट में तीन धागा बचता है फ्रेंड्स, इनको एक साथ बंद कर लेना है। देखिए इस तरीके से। अब इसको हम घुमा लेंगे, ये देखिए। और फिर जो धागा है इसको ऐसे क्रोशिया में लपेट लेना है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये जो बीच का है यहाँ से एक हम एक्स्ट्रा निकालेंगे। ये देखिए एक धागा हमें एक्स्ट्रा लेना है। और फिर आगे देखिए अब जो पार्ट हमने बंद किया है अब इसके अंदर से देखिए हम धागे को निकालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स जो नेक्स्ट वाला देखिए पार्ट है इसके अंदर से निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से हम सभी पार्ट के अंदर से धागे को निकाल लेंगे। अब इसको फ्रेंड्स हम दो दो धागा इसके अंदर रख के इसको बंद कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमने जो ये एक्स्ट्रा धागा लिया था अब दोनों पार्ट हमें एक साथ बंद कर देना है। ये देखिए इस तरीके से। अब इसको हम सीधा कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स पत्ती हमारा बनके तैयार हो गया है। अब इसके आगे हम चैन बनाएंगे। एक चैन, दो, तीन, चार और ये लास्ट का है पाँच। पाँच चैन बना के धागा हमें छोड़ देना है। अब ग्रीन वाला हम धागा लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से ये देखिए जहाँ से हमने चैन बनाना स्टार्ट किया था इसी के अंदर से पहले हम धागे को निकाल लेंगे और फिर हम चैन बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें एक चैन, दो, तीन और ये देखिए चार, चार चैन बना के दो राउंड इसे धागा देखिए हम लपेटेंगे क्रोशिया में। और इसी के फंदे में फ्रेंड्स देखिए नीचे यहाँ से यहाँ से हम धागे को निकाल के और दो बार ऐसे दो दो धागा लेके बंद करेंगे। ये देखिए एक धागा में क्रोशिया में ही रखना है। अब इसको धागा जो है इसको हम छोड़ देंगे। अब यहाँ पे दूसरा हम धागा लेंगे और यहाँ पे देखिए हम तीन राउंड ऐसे क्रोशिया में लपेटेंगे और जो ग्रीन धागा है इसको हम पीछे की साइड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से तीन राउंड हमें लपेट लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स फिर इसी वाले फंदे में से जिसमें से हमने अभी चैन बनाया उसी में से फिर देखिए हम यहाँ पे दो दो धागा इसको बंद करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमें बनाना है। अब इसको हम पूरा बंद कर लेंगे सभी फंदों को। अब धागा छोड़ देना है। अब यहाँ पे देखिए फिर हम ग्रीन धागा लेंगे, पहले तो ऐसे फंदे में डाल लेंगे। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये जो हमने चैन देखिए किनारे का बनाया है, अब इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए एक सिंगल क्रोशिया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये लास्ट का है फ्रेंड्स देखिए आठ। तो इसके अंदर हमने आठ सिंगल क्रोशिया बनाया है देखिए इस तरीके से। अब धागा फ्रेंड्स नीचे की साइड से हम आगे कर लेंगे। ये देखिए जहाँ से हमने चैन बनाया था उसी के फंदे में क्रोशिया को डाल के और धागे को हम यहाँ से निकाल लेंगे। ये देखिए बंद करते हुए इसको हम आगे धागा कर रहे हैं, यहाँ पर भी हम बंद कर लेंगे। ये देखिए धागा हमारा आगे हो गया है। अब किनारे का जो चैन है इसमें फिर हम देखिए सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरफ भी हम यहाँ पे आठ सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, बस वीडियो को आप पूरा देखें, समझ में आएगा आपको किस तरीके से बना है।
अगर स्किप करके देखेंगे फ्रेंड्स तो आपको समझ में भी नहीं आएगा और आप बना भी नहीं पाएंगे, तो स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। तो देखिए फ्रेंड्स इसके अंदर आठ सिंगल क्रोशिया हमने बना लिया है। अब जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था उसी के फंदे में देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसमें से धागे को निकाल के और इसको हमें बंद कर लेना है। ये देखिए इसको बंद कर लिया है हमने। अब इसके आगे देखिए हम चैन बनाएंगे तो एक, दो, तीन और ये देखिए चार, चार चैन बना के दो राउंड ऐसे लपेटेंगे क्रोशिया में। और देखिए फिर नीचे इसी वाले फंदे में से यहाँ से देखिए हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे।
तो इसको हमने बंद कर लिया है और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इसके अंदर जगह है। अब इसमें हम पत्ती बनाएंगे फ्रेंड्स। और ये देखिए जो धागा है येलो वाला, इसको हम ऊपर की साइड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें धागा ऊपर कर लेना है। अब थोड़ा सा धागा खींच के फ्रेंड्स ऐसे, और फिर आगे देखिए लपेट के फिर इसके फंदे में से ऐसे देखिए धागे को निकाल के यहाँ पे हम आठ राउंड इसे धागा क्रोशिया में लेंगे। जैसे हमने फर्स्ट वाली पत्ती बनाई है सेम वैसे ही अब यहाँ पे बनेगा। अब इसके आगे फ्रेंड्स देखिए हम दो दो धागा रख के इसको बंद करेंगे। तो इसी तरीके से हम दोनों साइड का बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमने ये बना लिया है दोनों साइड का, ये देखिए धागा है क्रोशिया में। अब इसको हम बंद कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स अब इसको हमें घुमा लेना है। अब यहाँ पे हम धागा छोड़ देंगे, येलो वाला धागा लेंगे। अब इसको हम फंदे में पहले इसे डाल लेंगे और थोड़ा सा धागा हम खींचेंगे। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो पार्ट है सभी पार्ट के अंदर से हम धागे को निकाल लेंगे। जैसे हमने फर्स्ट वाले पत्ती में बनाया था सेम ऐसे ही इसमें भी बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इसमें भी पत्ती बना के तैयार कर लिया। इसी तरीके से हम इसको और बनाएंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हमने इसमें और बना लिया है और इसकी लंबाई आप अपने दरवाजे के बराबर बनाएं। अब इसके आगे हम इसमें फ्लावर लगाएंगे। तो हमने यहाँ पे Red Colour का धागा लिया है और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये जो चैन है देखिए यहाँ पे ये दो चैन है। अब इसी के अंदर हम देखिए पहले तो धागे को यहाँ पे हम अच्छे से बांध लें ताकि खुले ना। तो देखिए फ्रेंड्स इसको हमने अच्छे से बांध लिया है और धागा थोड़ा सा हम खींचेंगे पफ बनाने के लिए। और देखिए इसी फंदे के अंदर से फिर हम ऐसे धागे को निकाल के लेना है क्रोशिया में। तो एक बार देखिए हमने लिया और ये देखिए दो तीन चार ये पाँच, तो पांच बार ऐसे धागा निकाल लेना है और सभी फंदों को एक साथ हम बंद करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और फिर जो ऊपर का फंदा है इसमें हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक सिंगल क्रोशिया और ये देखिए दो सिंगल क्रोशिया, तीन चार पाँच छः सात। तो देखिए फ्रेंड्स हमने सात सिंगल क्रोशिया इसके अंदर बनाया। अब आठवें में इसको हम बंद करेंगे। ये देखिए इस तरीके से बंद कर लेना है। अब इसके आगे देखिए फ्रेंड्स हम धागे को ऐसे लपेटेंगे और फिर देखिए इसी वाले फंदे में से फिर हम पांच राउंड से धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने पांच राउंड धागा निकाल लिया है। अब इसको हम बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से बंद कर लेना है। और फिर इसके फंदे में हम यहाँ पे सात सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और आठवें में इसको हमें बंद कर देना है। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स हम एक साइड में तीन पफ बनाएंगे, तो दोनों साइड में हम तीन तीन बना लेंगे, तो इसमें छः पफ बनेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने दोनों साइड का एक पफ बना लिया है, छः पफ। अब जहाँ से हमने बनाना देखिए स्टार्ट किया था उसी में लाके इसको हमें बंद कर देना है। तो पफ बनाना बहुत ही सिंपल था, इसीलिए हमने पूरा नहीं दिखाया फ्रेंड्स। और यहाँ पे धागे को हम कट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फ्लावर हमारा बन गया है। तो इसी तरीके से हम सभी डिजाइन के अंदर बना लेंगे। अब देखिए उल्टा करके मैं इसको दिखा दे रही हूँ। इसके आगे फ्रेंड्स जिस तरीके से इसको हमने बनाया रेड वाला, उसी तरीके से मैं वाइट फ्लावर इसमें बना लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें रेड और वाइट फ्लावर बना लिया है। इसी तरीके से हम इसको पूरा बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये toran Patti हमने पूरा बना के कंप्लीट कर लिया है। इसमें हमने रेड और वाइट से फ्लावर बनाया है, इससे बहुत ही सुंदर लग रहा है। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट में बताएं हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। फिर मिलती हूँ किसी नए डिज़ाइन में। Thank you.